मुडवा नहैं आई लिआता रू नाहा ना kick मुडवा नहें आई लाटा लू ना explaining मुडवा नहा । सबसे पहले तो गुनवाना दर्षण के जितने भी सदस्वे हैं आप सभी को मेरा साधर पेवजवार इसा की रन मैम का भी मैं बहुत-बहुत धन्यवाद करना चाहूंगी जिन्हों अजो पाल किया था और आज की लाइव के लिए गुनवाना दर्षण के पेज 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 अमंत्रिच किया अंग्यां अर्फ से पहले तो यही कि आज का विस्व हैं हम लोग जो चर्चा कर रहे थे गुनवाना दर्षण के जो भी सदस्वें उनके सांट कि आज जो जन जाति जो इस पेज को फॉलो करते हैं उनसे जुड़े हुए हैं मेरा नाम रिदुपंद्राम है और मैं पहले बिलासपुर जीले में थी अब हमारा जीला अलग हो गया है और हमारे जीले का नाम थोड़ा लंबा चौड़ा भी हो गया है गौरेला पेंडरा मरवाही तो मेरा निवा क्यासर में अभी प्रयास्थ कर रहा है कि हम जो राजनैती की स्विट है प्रुलों कोちゃुर्व में पाये अर्छहाओ के लिए और जाज ही हो ऑप सब के ूर्य हुए हो चुनाव से और 2015 में मैं चुनाव लड़ी थी और फिर गाउमालों के आशिरवाद से मैं सफल भी रही उस पंचायत निर्वाचन में और पांस साल के बाद मैंने कोशिस की कि मैं बहतर काम कर पाऊं अपने गाउं में चाहे वो निर्माणकार से संबंधित हो या फिर वो बच प्रति जागरूपता की जो चीजें हैं उसके लिए मैंने काम किया और आप लोगों से भी मुझे बहुत ज्यादा सहयोग मिला सोसल मेडिया के माध्धन से भी बहुत इसनेह मिला और मेरा जो भी काम है उसको सराहना की गई और कही ना कहीं आप सब लोग इसकी हगदार है क क्योंकि आप सबने एक दूसरे से साजा किया उससे कही ना कहीं मुझे उर्जा मिलती थी कि मैं अपने काम कि प्रती और निस्थावान बनूँ तो इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद तो आज जो मैं सर्चा करने वाली हूँ वो यह है कि जैसे अभी राजनीती की जो इस्थिती है आप सभी ग्राम पंचायत से संबंधित होंगे कहीं न कहीं आप किसी भी ग्राम पंचायत के निवासी होंगे तो आज की जो विवस्थाएं हैं कि आज जो हमारा मूल निवासी जो समुदाय है वो किन परिस्थितियों में खड़ा है और हमारी जो अस्मिता है हमारा जो सम्मान है हमारा जो रीती रिवाद है हमारी जो संस्कृती है तो इन सब के विसा में आज हम लोगों को चिंता करन में हम चर्चा कर रहे हैं क्योंकि इस देश में हरति हरं को मौनने वाले लोग है हर जद्वार जाति संवुदाय के लोग हो अम पर किसी सम्थित नहीं होता हम निरमार करना चाहते हैं हर जाति और हरंषति जो जो विवस्थाइं हैं वो साफ सुथरी हों क्योंकि ग्राम पंचायत में सरपंच रहते हुए मैंने ऐसी बहुत सारी चीजे देखी हैं और बहुत कुछ सीखने को मिला है और मुझे लगता है कि इन विवस्थाओं में भी हैं बदलाव होना चाहिए उनमें क्योंकि जैसे आप अभी देख रहे होंगे आपकी जो ग्राम पंचायत की विवस्थाएं हैं चैसगर में ज्यादातर पंचायते अनसूची क्षेतर के अंतर गताती हैं और वहां पेशा कानून लागू है लेकिन आज तक सरकार के द्वारा भी यह प्रयास नहीं किया गया कि उन पेशा कानून की विवस्थाओं के आधार पर अनसूची छेतर के जुनियाम कानून हैं उनके आधार पर शीजड़े संचालित हो। हम लोगों कहां जरूर जाता है कि आपका ग्राम पंचायत है कि अनतरगता पेशा कानून है आपके ग्रांट सभा के तार हग और अधिकार हैं लेकिन वास्ताव में ऐसा होता नहीं है वास्तविक स्थिती इससे बहुत अलग है हो सकता है ऐसा ग्राम पंचायत जहां पर हर तरह के लोग हो जागरूख हो और ग्राम सभग का महत्व जो है समझते हो पाच्य और सूची छेत्र के जो नियम कानून है उसको जिला पंचायत का चुनाओं हो यह जो पंचायत जो व्यवस्था इसने गाउं को तोड़ने का काम किया है जो हम लोग ऐसा समझते हैं मैं आसा मानती हूं क्योंकि कहीं ना कहीं आप देखेंगे तो एक ग्राम पंचायत की चुनाओं में भी गाउं का ही व्यक्ति खड़ा ह हो जाता है तो वहां पर यह समस्या होती है कि भाई-भाई में आपस में लड़ाई हो रही है कहीं एक परिवार में लड़ाई हो रही है तो कहीं ना कहीं हम लोगों को आप विचार करने की जरूरत है कि जो गाउं टूट रहे हैं जो परिवार टूट रहे हैं जो घर जाना है क्योंकि वहां पर हर कोई चाहता था या तो मैं PhD कर लूँ या फिर मैं civil service जॉइन कर लूँ या फिर मैं doctor बन जाओ इंजीनियर बन जाओ इस तरह के बहुत सारे अलग-अलग aims होते थे कोई dancer बनना चाहता है कोई singer बनना चाहता है लेकिन एक ऐसी परिस्थिती आई कि कि जब हम लोगों ने समाज के महत्व को समझा समाज के महत्व को जाना कि समाज के प्रति हमारी क्या जिम्मेदारी होनी चाहिए इसको हम लोगों ने जाना और ये सिर्फ सफल हुआ हमारे गुनवाना रत्न दादा हीरा सीमर काम जी के संगहर्सों के कारण दादा कंगाली दादा सुनेर सिंह ताराम जी के संघर्थों के कारण और मुझे लगता है कि आज की युवा पिढ़ी है इनको हमारे जो महापूरुस हैं हमारी जो मात्र सक्तियां हैं जिन्होंने अपना पूरा जीवन गुनवाना को जगाने में अपना पूरा समय दिया अपना जीवन दिया और फिर आज भी निरंतर यही प्रयास कर रहे हैं कि यह जो समाज है उसकी जो समाजी किस्थिती है किस तो मैं ऐसे माध्र सक्कियों को यहां से सिवा जोहार करती हूं कि उन्होंने एक जन जागरती फैलाई कि आज के जो युवा हैं वह सोचने पर मजबूर हैं कि समाज के प्रती हमारी भी को जिम्मेदारी है और हम उस जिम्मेदारी का निर्वहन कर सके और मैंने तो हमेसा जागरती हैं कि आप जब पैदा हुए हैं कि माता पिता के तो आप हैं ही करजार् माता पिता का अपका उतना ही हक है माता पिता का आप पर लेकिन समाज समाज के वह कंदारा देनी के लिए वहां पर उपस्थित होंगे और हर तरह के जो काम है उसमें सिर्फ जो समाज के लोग हैं वो ही खड़े रहते हैं फिर वो चाहे किसी भी जाती धर्म के वेक्षिव तो ये जो चीजें हैं इन्होंने मुझे बहुत प्रभावित किया और मुझे लगा कि हमारी भी एक जिम्मेदारी वनती है कि हम लोग इस चेतर में कुछ काम करें तो मिश्चित रुप से संघर्स बहुत जादा है और प्रयात कर रहे हैं कि हम इन चीजों को बहतर कर सकें और इसलिए मैंने 2015 के बाद 2018 में मरवाही विधान सभाज से विधायक के लिए मैं वहां से चुनाओ लड़ी और गुणवाना गर्तन पार्टी की संघर्थन ने ही ये निर्ने लिया कि जो युवा हैं उनको मौका देना चाहिए क्योंकि उनका हमेशा मानना था पार्टी का हमेशा मानना था दादा मार काम जी का हमेशा मानना था क्योंकि यहां पर एक जो युवा नेत्रित है उसकी आवसबता है युवाव में नए विचार होंगे नए उर्जा होगी नए तरह से काम करने के उनके पास नए नए तरीके होंगे तो एक मौगा उनको भी दिया जाना चाहिए और यह संगठर ने बहुत बड़ी जिम्मेदा कि आज की जो राजनेतिक विवस्था है उसे आप और हम सब अच्छी तरह से वाकिफ हैं कि किस तरह से राजनेतिक पार्टियां यहां पर चुनाओं लड़ती हैं और जीतने के लिए कहना चाहिए तो साम दाम दंड भेद यह सारी चीज़ें वहां पर चुनाओं के लिए तो मेरा मानना है कि जो राजनेतिक विवस्था आज-कल के हम विवस्थाommes को आपको हम सबको मिल कर यह सोचना होगा कि इन tablets को हम जाग्रित करें क्योंकि यदी एक अनुस्चित च्छेतर है और और अरक्षित होता है और वहां से कोई आप कि हमारे बीच से कोई ऐसा व्यक्ति Shaun नहीं को चुनकर लेकिन आगे जाने के बाद अपनी जीम्मधारी से मुँ मोड लेते हैं या फिर जहां से वो उठें उन जिम्मेदारियों को वो निभाना नहीं चाहते तो इस तरह की चीजे होती हैं तो फिर उनके पास कोई दबाव होता है कि हमारे उपर जो बैठें हुए हैं उनका दबाव है तो मेरा मानना है कि यदि आप समाज के लिए का कर रहे हैं तो आपको संगठन के हिसाब से काम करना चाहिए और जैसे अभी भी हाली में हमारे अब चुना होना है तो राजनैतिक पार्टियां लगी हुएं आपस में कि किस तरह से हम चुनाओं को जीत सकें और कैसे हम एक दूसरे को मात दे सकें पर मेरा मानना है कि एक बह बावनाय नहीं होंगी तब तक कोई भी राजनातिक पार्टी कितना भी अच्छा अपना घोसनापत तैयार कर ले कितना भी अच्छा भासर दे दे उससे हमारे समाज का भला नहीं हो सकता क्योंकि आज आप देखेंगे लोग यदि मुझसे जुड़े हुए हैं तो उनको पता होगा और आने प्रदेश में पता नहीं मुझे ऐसी व्यवस्था थी या नहीं थी पर जब भाजपा की सरकार थी यहां पर तो हमारे यहां बच्चों की जो आठी तक की परिक्षा हैं वो बंद कर दी गई थी बंद कर दी गई थी कहना चाहिए तो जैसे आपका बच्चा अगर 4 क्षग में वह परिक्षा पॉर्ष भी नहीं होते हैं को उनको भेज दिया जाता था अगली कर नोजने से क्या सलिए पर साक्शर माता पीता उपच्ष्ट नहीं है उनको लगा कि नहीं शिक्षित नहीं को lot वाज़ा नहीं पहुंच सिम अषया जाकर बच्चा पास होगा नहीं होगा इस तरीके से जो हमारी सिक्ष्य व्यवस्ता के साथ खिलवाड किया गया जो हमारी प्रात्मिक शिक्षा है वहां पर आज भी गाउँ में ऐसे स्कूल है जहां पर सिर्फ दो सिक्षक तो आप की जो सिख्षा व्यवस्ता है ऐसी सिख्षा व्यवस्ता में आप कैसे अनुमान लगाएंगे कि आपका बच्चा पढ़के डॉक्टर वनेगा अंजीनियर वनेगा या किसी अच्छे पोस्ट पे जाएगा या फिर राजनीति के छेत्र में जाएगा या फिर अपनी एजन्डे के साथ आती हैं हमारे चेत्रों में तो हम उनसे कभी सवाल नहीं करते कि आप लोगों ने जो घोसना पत्र दिया हुआ है इसमें आपने बस रोड पानी सड़क टंकी यह सारी चीजे उसमें उनके घोसना पत्र में सामिल होती है क्योंकि अगर देखा जाए तो उ लेकिन 2005 से लेकर आज तक आप लोग देख रहे होंगे या फिर आप अपने गाउं में हैं वहां ग्राम पंचायतों में जाकर देखेंगे तो आज तक कभी नहीं हुआ कि कोई विक्ति यदि अपने पूर्खों के जमाने से काबिज है और उसे उसका पूरा पट्टा दिया गया हो तो इस तरह कि जो सासन विवस्था हैं इस तरह कि जो कानून लाए गये हैं अनसूसित छेत्रों में राज्य सरकार को जिम्मेदारी दी गई है कि आपको अनसूसित जो छेत्र हैं यहां पे पंचायत को सासन विवस्था के रूप में आपको संचालित करना है और उस और जिस तरह की समस्याओं को जेल रहे हैं वो कहीं न कहीं कारण है शिक्षा का क्योंकि जो ग्रामिट पर वेस में जो रहने वाले लोग हैं उनकी शिक्षा ऐसी हुई नहीं कि अभी यह शिक्षा का ऐसा अधिकार हम लोगों को दिया नहीं गया इस्कूल जरूर खोली गई पर ऐसी शिक्षा व्यवस्ता नहीं की गई ऐसी गुडवत्ता पूर्ण शिक्षा नहीं दी गई कि हम लोग कहीं पर जाके अपने हख और अधिकार के लिए बोल सके आग भी जितने वी अनुसूजित छेत्र हैं वहां पर आप जाएंगे वहां पर आपको मात्र सक्तिया मि मिलेंगे लेकिन उनको कभी भी अपके अपने अनुसूजित छेत्र के बारे में जानकारी नहीं होती तो फिर हम कैसे अनुमान लागाएं कि हम लोग अपने हख और अधिकार के लिए लड़ने के लिए खड़े होंगे वहां पर तो यह सारी जो चीजें हैं यह जो ग्रामि की जो विवस्थाएं उनके बारे में चर्चा करूं हो सकता है विवस्थाएं जो अनुसूजित छेत्र हैं वहां पर भी यह सारी चीजें हिसासन प्रसासन की लापरवाही वहां पर देखने को मिलती होंगी जैसे कि हमारा अभी जो छत्यसगड़ राज है वहां पर कॉंग कानुन होता है कि अगर अनुसूचित छेत्र को कि इसी तरह से ग्राम पंचायत को नगर-पंचायत बनाना है तो सबसे बड़ी ग्राम सब्सब्स तो जब हमारे पास सारी सक्तिया यदि ग्राम सभह में हैं तो इस तरह से हम लोग उसे कभी पूछा नहीं गया कभी सब्से पूछा नहीं गया क्या इच्छा रखते हैं फ़िए गाहने और से हैं कि समाज को तोड़ने के लिए घर परिवार को तोड़ने के लिए हैं कर डिया है helps। परिवेस का विक्ति किस तरह से अपने हख और अधिकारत की लड़ाई लड़ेगा क्योंकि आज जब अनुसूती छेत्र होने के कारण हमारी आवाज को कोई सुनने वाला नहीं है तो आप अनुवान लगा लिजे कि यदि वो छेत्र नगर पनचायत बन जाता है और पर नगर पालीका बन जाता है तो पिर हम और इस छेत्र के निवा से किस तरह से वहाँ पर अपना जीवन आपन करेंगी क्योंकि जब सवाल किया जाता है सत्तापक्ष के लोगों से जिम्मेदार सासन और प्रसासन के लोग हैं उनसे कि नगर पंचायत बनाने से हमारा क्या फायदा होगा तो कहा जाता है कि नहीं आपको नगर पंचायत में बहुत जादा बजट दिया जाएगा तो यहां पर समस्य यह है कि यदि बजट की ही बात है तो आप नगर पंचायत में बजट देनी के वज़ाए आप ग्राम पंचायत में ग्राम सभा को वो रासी दिलाई जिससे वो ग्राम पंचायत का विक्ति अपनी जरूरत के हिसाब से वहां पर रासी खर्च करें और अपन पर यहां पर जो जीपी डीपी तयार किया जाता है जिसको हम ग्राम पंचायद विकास योजना कहते हैं तो यह घर में नहीं है मसाले नहीं हैं तो वो मुझे पता होगा वो पड़ोसी कैसे बताएगा कि आज आप अपने घर पे यह चीज़ें ले आईए तो इसी तरह का काम होता है कि जो ग्राम पंचायत की जरूरत है उसको ग्राम पंचायत के निवासियों से ना पूछ कर वो राजसरकार या केंदर सर करती है और वहां से ग्राम पंचायत की विकास योजनाएं वह बना कर भी जाती है यह आपके गावं में आपको किन चीजों की जरूरत है आप पांच साल तक वेट करते रह जाएंगे पर उन योजनाओं के बारे में आपको कभी भी कोई जानकारी नहीं मिलेगी क्योंकि हम है कि प्रक्रति निदी तो सीदी सी वात है हर पंच वर्षी में यह होना चाहिए कि जनपत के दियुक्त के अदर कि समीतियों को गठन होगा किस तरह की समीतिया आप क्या काम करेंगी वन समीतिया क्या काम करेंगी क्सिक्षा सब्सक्राइब ऑच निर्मार्ण में क्या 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 काम करें और इस तरह की जो जटीजें वह जनपद से हम लोगों कभी नहीं नहीं मिला है लेकिन उसके बाद जूद भी हमारे मरवाही को नगर पंचायत की घोसना कर दी गई जब कि ऐसे समय में संभा होई नहीं था कि कोई ग्राम सभा वहां पर बुलाया जा सके और ग्राम सभा में कोई निर्णे लिया जा सके तो इस तरह की जो विवस्थाएं हैं जिसमें जो सोसित वर्ग हैं कहना चाहिए क्योंकि एक अनुसूसी छेतर में जरूरी नहीं है कि वहां पे सिर्प एकी समुदाय का विक्ति रहेगा वहां सामाने वर्ग का भी विक्ति रहेगा वहां स्थी भी रहेगा स्थी भी रहेगा के सामने बोलने का कहने का अधिकार होना चाहिए और उनके हिसाब से उन पर कारवाही भी होनी चाहिए लेकिन आज जिकल की जो चुनाव विवस्था है उसमें मतदाताओं को प्रोलोभन दिया जाता है कि आप पार्टिया ताकत लगाती है कि आप किस तरीके से लड़ क्योंकि मेरा अनुभाव रहा है 2015 का मैंने जो चुनाव लड़ा है उसके बाद मैं 2018 में विधानसभा प्रत्यासी रही हूं गुन्वानागरतन पार्टी से यह तो यहां पर कई लोगों का विचार यह होता है कि इसके अलावा भी आपके पास कई आप्शन है जहां पर आप मौका मिलेगा जन प्रतिनीधी के रूप में एक सर पंच्य और आगे बढ़ सकते हैं लेकिन आप जिस पार्टी से आप प्रतिनीधित्व करना चाहते हैं उस पार्टी में ऐसा कुछ है नहीं कि आप कुछ बहतर कर सकें तो मेरा मानना है कि जो गुनवाना गर्तन पार्टी जहां से मैं प्रत्यासी हूँ और फिर जहां के लोगों ने मुझे खड़ा किया है तो ये एक संगठन की ताकत है कि निस्चित रूप से आर्थिक रूप से जो इस छेतर के जो निवासी है वो सक्षम नहीं है पर उनका इ हम उनके घर में जाकर खाना खा लेते हैं वो कभी हमारे घर में खाना खाले तो एक जो सहयोग की भावना है वह दादा मरकाम जी ने जो इस पार्टी का जो गठन किया था और हमारे जो और जो वरिस लोग है उन्होंने जो निर्ने लिया गुनवाना अंदोलन को चलाने का जो निर्नाय था दादा मरकाम जी का दादा कंगाली जी का दादा ताराम जी का तो यह जो ऐसे महापूरुस है इनको निश्चित रूप से आज की जो युवा पीड़ी है उनको याद रखना चाहिए क्योंकि इन्होंने अपना पूरा जीवन दिया है और कभी-कभी हतासा विवस्टाइं चल रही है बहुत शारी चीज़ें कभी अनसूसीट छ्यत्र में में नहीं सुनी हम लोगों ने कभी स्था की घठ्नाय नहीं नहीं सुनी जब वच्पन में अपने गली महलों में खेला करते हैं हमने कभी मात्रसक्तियों के साथ दृवयुहार की बाते नहीं सुने लेकिन आज यह हो रहा है कि आज अब हमारे ग्रामिट छेत्रों में भी ऐसा परिवेश विक्सित हो चुका है कि आज जो मात्र सकती हैं अपने घर से निकल कर बाहर नहीं जा पारी है क्योंकि कहीं न कहीं एक जो समाजिक जो बदलाव आना चाहिए लोगों चुका है उन्होंने हमेशा यह सिखाया कि जो हमारी जो संस्कृती हैं जैसे कहते हैं कि जिसे एक गंदा पानी एक जगर रुक जाये तो वह सडन देने लगता है यह पिर वह दूसीत हो जाता था तो कि बहती हुई महानदी के समान है जिसे हम लोग को संरक्षित करना पड़ेगा और निश्चित रूप से एक पीड़ी से दूसरी पीड़ी तक इसको भीजना होगा और मेरा मानना है और मैंने जो सीखा है अपने बड़ों से और संस्कृत्य यहिए की संस्कृती है और प्रक्रति की विचार धारा रही है जैसे प्रक्रती किसी में भेद भाव नहीं करती वैसे ही हमारी पूर्खों की जो परमपरा रही हमारी संस्क्रिती रही है वही हमारी जोरीती रिवाज रही है यह प्रक्रती ने किसी के साथ भेद भाव नहीं किया तो हम इंसान होकर कैसे किसी के साथ भेद भाव कर सकते हैं और प्रक्रती से बड़ी जो ताकत है यहां पर मुझे लगता है और कुछ नहीं है और जितने मुझे लगता है जितने लोग भी मुझे जुड़े हुए हैं आप सभी लोग मेरी बाते सुन पा रहे हैं तो सहमत होंगे इस चीज से कि दुनिया में अगर कोई ताकत है तो प्र बातों को सुन रहे हैं अगर कोई प्रुटियां अगर होती है तो मैं उसके लिए चाहूंगी पर जो सासन और तसासन की जो विवस्था हैं जिस तरह किसे हम लोगों के साथ खिलवार किया जा रहा है ग्रामिट शेतर में आप लोग अक्सर देखेंगे कि विकास की जब बा क्रिश्रीयदा करएंभाये तो मेरा मानना यह है कि हम लूग देखेंवर्कीले डचाहां के नाम पर हम लोग सिर्फ नाली लेना चाहेते हैं प containing की महिला में महिलां को जरुर ऑनंग ही जाती है सासन की तरफ कि यह इसा जाता है जैसे आपको एक बहुत नए जमाने का बॉटल दे दिया जाता है उसके अंदर गरम पानी भर दिया जाए और आपको कहा जाए कि आपके लिए पानी है लेकिन जो विक्ति जान नहीं रहे कि इस बॉटल को खोलना कैसे है इसको मुह में डालना कैसे है तो कैसे अपनी प्यास बुझाएगा उसको पता कैसे चलेगे बॉटल के अंदर कितना गरम पानी ठीक उसी तरह स्वसाहाइता जो समू है हमारे छित्रों में उनके साथ ऐसा खिलवाट किया जाता है कि आप उनको लोन तो दे रहे हैं लेकिन आप उन्हें प्रसक्षित नहीं को दिया जाना चाहिए तरीके से जाकर गाओं में लोगों को समझाती है कि आप जो महिला स्वसाहाइता समू कि जितनी भी मात्र सकते हैं वह अपने व्यवसाही के लिए कि तरह का काम कर सके क्योंकि आस तक यहीं देखा जाता है कि निर्वाचन के समय बहुत सारे लोग नि आप चलिए पर मेरा माना यह एक इसमय आप डिए की को स्वालंबी कर सोंबिशना हैं अगर कि लोगों को आप प्रयासियार जाता हुं कि आइस तरुप से अर्थी जिए जाता है कि लिए अबाएशी यहाँ को बने रिसक्षित सम परने सारोचन करना सदान बने में एक दि आप लोग अनमान लगाया हुगा या आप इस बारे में विचार किये होंगे कि जैसे हमारे चेत्र में योजनाय आती हैं करना नहीं खड़ए करुए करना तो अन्हीं योजनाओं का जो है क्रियान वयान अच्छी तरीकिया से हो नहीं पाता है वह पहुंच नहीं पाती है और जादा से जादा हमारी महिलाओं के लिए ये यदि रोजगार का साधन कोई उपलब्द क्राया जाता है तो वह योज़नायल ये होती हैं कि आप मुर्गी पालंग कर लिजे आप गाए पाल लिजे तो हमारे गाओं और घर में वैसे भी मुर्गी पाल रखे हम लोगों ने वैसे भी गाए बच्छडे बैल यह सारी चीज़े हम लोग के घर में क्योंकि यह तो एक हमारे परिवार के सदस्ट की तरह हैं जो हम मिल जूल कर खेत में काम करते हैं और अगे जीवन यापन के लिए जो संसाधन जुटाते हैं तो मुर्गी पालन से लेकर आपको बकरी पालन दिया जाएगा मुर्गी पालन दिया जाएगा इसके अलावा कोई भी लाबकारी जो योजनाय हैं वो चीज़ें हमारे ग्रामिट छेतर में हमारे युवाओं को रोजगार की रूप में नहीं दी जाती हमारे सोसायता समू की म कि एक विकसित समाज बनाने के लिए निश्ची तुरुप से आज हर किसी को अपने आवक का साधन जुटाना बहुत जरूरी है क्योंकि जब तक आपके पास आयका साधन नहीं होगा आप अपने बच्चों को अच्छी सिक्षा नहीं दिला पाएंगे क्योंकि आपको यदि आज के दिनांग में आपको अपने बच्चों को अच्छी सिक्षा दिलानी है तो निश्ची तुरुप से आपको अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूल में डालना पड़ेगा तो फिर इन सरकारी स्कूलों का क्या फायदा इस सरकारी स्कूल फिर क् कैसे competition में भाग लेगा और कैसे जो बाकी बच्चें उनके साथ कैसे compete करेगा तो यह जो विश्य है यह जो चिंदा का विश्य है इन पर कोई विचार नहीं किया जाता ग्रामिड छेत्रों में विकास के नाम पर आपके आहां कहा जाएगा कि आपके गाओं का विकास होगा जमीने उनके लिए जाएंगे आप बस्तर इसका बहुत बड़ा उदाहरण है और मतलब जो राज हैं वह भी बहुत बड़े उदाहरण है कि आपके ख़दाने खोली जाएंगी वहां पर जरूर है कि हमारे पास अधिकार है कि जिस गाओं में अगर साधन प्राप्त किया ज होती तो आज जो बस्तर में जितने भी लोग प्रभावित हैं या फिर जहां पर जो भी खनन जो खनी संपदाय पाई जाती है वहां के लोग आज इतने विक्सित हो जाते उनको किसी भी तरह की समस्याय नहीं होती तो यह सारी चीज़ें कि ग्रामीड परिवेस में रहने व जाती है तो इनका जो फाइदा है एक पूंजी पति वर्ग उठाता है और आज जो हमारी लड़ाई है कि यह राजनीती के छेतर में मझे लगता है कि मैं कुछ कर सकती हो यह लड़ाई किसी किसी एक विशेस समुदाय के लिए नहीं है या किसी एक विशेस समुदाय के खिलाफ नहीं यह लडाई है एक अमीरी और एक जो पुझी वाद जो है हमारे देश में उसके खिलाफ के लडाई है आज देश में जो विक ती गरीब है वो दिन प्रति दिन गरीब होते जा रह रहा है और घृत में जा रहा है पुंजी पती वर्ग का करते हैं और इनको अपनी बात को रखते हैं मेडिया प्लेटफॉर्म पे तो मुझे लगता है कि इनको विस्तित पूप से आपको बताने की आप सकता नहीं क्योंकि आप सब को बता है कि आज देश में पूंजी पती कौन है आज देश में गरीब कौन है क्योंकि जो विक्ति जो किसान करता है जो आनाज उगाता है आज उसके पास खानों के लिए नहीं है जो विक्ति-दि उत्पाद की जो कीमत है वो हमें बताते हैं अगर आपके आसपास कोई टीवी पूलर पंखा जो की चीज़ें चर रहे हैं तो उसका जो भी मूले है वो निर्धाराण कौन करता है जिस कंपनी निसको बनाया है लेकिन हम किसान वर्ग के हो के आज जो देश का पेट पाल रहा ह है वह विक्ति अपने अनाज का जो दाम है वह तै नहीं कर पाता हम लोगों से पूछते हैं जो पूंदी पति वर्ग लोग हैं जो सेट साहु का रहे हैं हम उनसे पूछते कि आप हमारे अनाज की क्या कीमत लगाएंगे क्योंकि खून पसीना वहा के जिस तरह से हम अपने घर के जतने भी जीव-जन्तु उनके साथ खेत में महनत करते हैं और हैंसे ऎकर अपनी महनत की कीमत की कि मत खूं और यदि आज अब ान अनाज की कीमत काकलं करพाता चήक में बहुत होती है और को पूरा की अपने अनाज की कीमत काकलन कर पाता यदि उसमें स्वारत की भावना आ गई होती तो आज पूरा देश कहीं ना कहीं भूखे सो रहा होता लेकिन आज भी ऐसा है ऐसी परिस्थिती विक्षित होती है और हो चुकी है बहुत देखने को मिलता है कि हमारे पास इतना अनाज है अ जीवन व्यतीत करने के लिए मजबूर है और ऐसी विवस्थाओं पर कोई विचार नहीं करता है तो अब वो समय यह है कि आप जो युवा पीठी के लोग हैं आप जो वरिस्थ लोग हैं जो चीजों को समझते हैं जो समाज की बहतरी के लिए काम कर रहे हैं जो बहतर समाज करते हैं समाज के लिए कि आने वाली जो पीड़ी है उसका भविस्थ कैसा होगा दिक्कते हां पर यह हम लोगों इतने सारे संगठन बनाए हुए हैं फिर वो चाहे समाजिक संगठन हो फिर राजनेतिक संगठन हो हम लोग इतने ज्यादा संगठन में बटे हुए हैं कि हम पर खड़े होकर यहीं कारण है कि हम अपनेहीं हार व्यक्ति के विचारण घ्रिझ करें और जो संगठन एक संगठन हैं यही जग्सिक है नैंने वी था जचाह धार्ण के लिए कहीं न कहीं किसी दिसा में जा रहा हैं परिडाम हम सब यही सोचते हैं जो हमारा लक्ष है यही है कि जो सोशत वर्ग हैं उनके लिए हम लड़ाई लड़ रहे हैं लेकिन जो हमारा संगठन वह इस तरह से अलग अलग है और कारड यही है कि हम जिनके खिलाब जिन सोशत वर्ग जो सोशड करते हैं उनके खिलाब जो लड़ाई लड़ रहे हैं और सफलता ना मिलने का जो कारड है मुझे लगता है यही मुख के कारड है और आपको और हम सब को इस विशाय पर विचार करना होगा कि किस तरीके से हम हम बहतर समाज बनाने के लिए इस पहल को करें और यह बहुत अच्छी बात है कि आज सोसल मीडिया के ऐसा प्लेटपॉर्म है कि हम सब एक दूसरे से संपर के माध्यम से जुड़े हुए हैं क्योंकि आज तक ऐसा कोई भी नियूस चैनल नहीं है जो मूल निवासियों की समस् यह बहुत चिंता के विशा है कि हमें हर छेत्र में विक्तित होना है हमें अपने घ्रामिट परवेस में रह रहें बच्चों को आगे उनका अच्छा भविश्य से देना है क्योंकि हम लोगों ने कहीं न कहीं एक व्यक्तिगत जीवन जीना सुरू किया था और उस व्यक्तिगत जीवन के कारड़ क्या हुआ हम आज भी अपना व्यक्तिगत जीवन ही जी रहें और हमारे जो दादा मरकाम्जी है निष्टित कहते हैं की जो व्यक्तिगत पूंजी है आपने खुद यो बनाई आपको स्वार्थ की और लेपि और यापको स्वार्थ गाम कर्थे समाज के रूप में हम संगठित होकर काम करते हैं तो हमारे गाओं घर का बच्चा जो है आगे हम उसको सहीयोग दे पाते हैं तो अच्छी जगह पर जाएगा अच्छी सिच्छा प्राप्त करेगा अच्छी रुजगार से जुड़ेगा निश्चित रूप से यदि समाज ने उसको सहीयोग दिया है समाज ने उसको उठाया है आगे तो कल को निश्चित रूप से यह होगा कि वह आगे बढ़कर अन्य लोगों को अपने साथ आगे बढ़ाने का काम करें तो इन भावनाओं के साथ जो है दादा मरकाम जी का गुनवाना अंदूलन उन्होंने चलाया मरकाम जी आज राजनीती किये होते यदि वो चाहते कि वो एक सफल राजनीता वने तो उनके पास बहुत सारे विकल्ब थे पर उन्होंने ऐसा नहीं किया क्योंकि उन्हें लगता था कि कहीं न कहीं एक सोसित वर्ग जो है वो है मेरे आसपास ही है और मैं उनको किस तरह से उठाने का काम करें तो मुझे लगता है ऐसे जो महापुरुस हैं जिन्होंने गुनवाना अंदोलन के लिए अपना जीवन समर्पित किया इन महापुरुसों के प्रती युवाओं को और सभी को कहना चाहिए तो एक मान सम्मान उनके लिए होना चाहिए आने वाली पीढ़ मंखboys करें कि हम ऐसे अच्छे विचारों पिना किसी स्वार्थ के ऐसा महीं घर मि plu मिला है मुझे लगता है कि इसो विस्वास करता है आप की तो आप किसी गलत रास्ते पर नहीं जा सकते है कि वह विस्वास आपको बांध रखता है की गुणवाना अंदोलन का संगठन है बाया था जो जो लोगों बीच में और अपनी बाते रख पा रही हूं समाज के प्रति अपनी सिंथा व्यक्त कर पा रही हूं, यह समाज के प्रति मेरी क्या भावना है, मैं क्या काम करना चाहती हूं, यहाज मैं यह बोल पा रही हूं, तो इसी समाज ने मुझे ताकत दी है, इसी संगठन के लोगों ने मुझे ताकत दी है, कि मैं आपके सामने य जहां पर मेरे आत्मसम्मान को जहां पर चोट पहुंसती है या फिर मेरे स्वाभिमान के खिलाब कहीं पर चीजे होती है तो मुझे लगता है मैं ऐसी जगह पर बिल्कुल नहीं रहना चाहूंगी और जो चीजे गलत होंगी मिश्चित रूप से उसके लिए मैं आवाज उठ चाहने के लिए वहां पर तयार रहूंगी और आप जैसे जो युवा लोग हैं जिनका संदेश मिलते रहता है जो अपने गाउं में रहकर ग्रामिट छेत्र में रहकर किस तरीके से काम कर रहे हैं समाज के लिए वह जानकरिया मिलती रहती है तो देखकर लगता है कि नहीं म सुम वार तो इसको कोई बदल नहीं सकता तो यदी सीभात है कल मंगल वार आएगा आज यदि ऐसा बुरा वक्त चल रहा है यदि आज जो मुल्निवासी समुदा है आज जो सोसित वर्ग हैं उनके साथ गलत हो रहा है तो निश्चित रूप से इसमें बदलाव आएगा और वह उस बदलाव को लाने के लिए जो आप जिवा सकती हैं जो वरिस्ट लोग हैं उन बहुत सारे लोग जुड़े हैं तो सास की जिनकी नौकरी होगी प्रसासन से सीधा संपर्क होगा कुछ ठीशान बर्ग के लोग होंगें कुछ मजदूर बर्ग के लोग होंगे तो कि आप अपने जीवन में कितना भी पैसा कमा लें लेकिन एक दिन आपको ऐसा करना पड़ यहां पर यह है कि आपके पास क्रिसी भूमी कितनी बची हुए क्योंकि दिन बर दिन आपके यहां मुझे नहीं पता यह काम हो रहा है नहीं हो रहा है पॉरस्ट को द्वारा जो है हमारी जमीने जिस तरह से घेरी जा रहे हैं अधिकार कानून की तो फिर कोई बात ही नहीं होती हैं पर जिस तरीके से जंगल घेरा जा रहा है आज हम हमारे पास अपने जानवरों को चारा और खाना दिलाने के लिए जगह नहीं बचा है आज समाज के जो बहुत गहराई में आप जाएंगे तो माल लिजिए एक परिवार है उस परिवार में एक पिता है उस पिता के दो पूत्र हैं और उस पिता के पास चार एकड़ की जमीन है दो पूत्र है तो सीधी सी बात है आज की आसी परिश्थिती है कि जो एक परिवार है वो दो परिवार में अलग हो रहा है तो यदि वुस्पिता के पास चार परिवार हैं चार परिवार से उन्होंने अपने दोनों बेटों को अपनी जमीन दे दी दो दो इकड हो गए अब आने वाली जो जनरेशन है निशीत रूप से उनको भी जमीन की जुरत पड़ेगी तो दिन प्रति दिन ऐसा हो रहे कि हमारे पास हमारे आने वाली पीड़ी के लिए एक भी ऐसा जमीन का तुकड़ा नहीं बात है तो फिर आप क्रिशी कैसे करेंगे वहां पर क्रिशी ही त है हमारा क्रिशी है लेकिन आज हम पीड़ी दर पीड़ी जमीन के मामले में घरते जा रहे हैं वहीं एक पूंजी पती वर कवेक्ति दिन प्रति धन्वान होते जा रहा है उन्होंने आने वाली जनरेशन तक के लिए सब कुछ सुरक्षित करके रख लिए तो आपको विचा कुछ दिया था लोगों को और आज ऐसा समय आ गया है कि हम लोगों ने अपने जो पूर्खों के द्वारा जो भी चीजें दी गई थी जाहे वह वह भासा की बात हो चाहे रिति रिवाज की बात हो चैसन्स्ति की बात हो या फिर इकिसी भी तरह का जीवणयापन करने के लि और मुझे लगता है कि इन ही सब चीजों को समझाने के लिए इन सब चीजों को चर्चा करने के लिए मैं इस चेत्र में काम करना चाहती हुआ तो निश्चित रूप से ऐसी चीजे होती है कि जो आपका मनोबल तोड़ती है क्योंकि अक्सर देखा जाता है कि यहाँ पे आपके जो ताकत है उसका आफलन हम लोगों ने पैसे के उससे करना शुरू कर दिया है तो जिसके पास आज पैसा है वही पावरफुल है लेकिन मुझे लगता है यदि एक समाज संगठित है तो उस ताकत से बड़ा कोई ताकत न संगरो सिंध पूझी बनाने के वारे में नहीं सोचा कि हमारे पास जाड़ के लिए चेत्र की और यहाँ ऑप यहाँगे या फिर उस छेतर से ही आप लोग निकले होंगे उन्हीं अभाव की जिन्दगी में आप लोगों ने अपने सिक्षा दिक्षा पूरी की होगी तो निश्चित रुप से आप इन चीजों को बहतर समझते हैं हम लोगों informações सिक्षा की हों χुमारी जैसे रही हो आप Romeo तो पर हो सकता है सभड़वी लेकिन मुझे लगता है कि यह गुन्वाना दर्शन के द्वारा मुझे दिया गया है यह गंटा बहुत समय है और मैंने आप लोगों से जितनी भी बाते साज़ा की है यहां पे मुझे लगता है यह मेरा जो मैंने अपने वरिष जनों से सीखा है यह पिर जो मेरे विचार है जो मैं एक्सर बैठ के सोच त्यूंट पी समाज के प्रति क्या भावना है मेरी होनी चाहिए मुझे कितना काम क यहां पर यह भी चीजे हैं कि आपको समाज के साथ अपने विक्तिगत जीवन के बारे में भी सोचना आवश्यक रहता है क्योंकि विक्तिगत जीवन के बारे में कहना चाहिए तो आपकी जो रूचियां है कि इसी बात है जब हम लोग कहीं पर बैठते हैं तो ऐसा नहीं है कि हम सिर्फ या तो राजनीती की बाते करें या तो फिर ऐसे बहुत जटिल मुद्धों पर बात करें क्योंकि जीवान एक ह कि बाता है तो हर तरह की चीजें आप अपने परिवार के लिए समय देना जरूरी है अपने जो सगय संबंदी है आपके जो मित्रबंधू है उनके लिए आपको समय निकालना पड़ता है और यह चीजे मुझे लगता है यह बहुत जरूरी है क्योंकि जो सांदिक टाकत जो आपको समय निकालना बहुत आवस्त है और गुनवाना दर्सन के इस पेस पे बहुत ऐसे वरिस्त लोगों को मैंने कर भी बार सुना है हमारे टी अलपी के जो ट्राइबल लीडर से प्रोग्राम में हम लोग पूरे भारत से अलग अलग राज से जो हमारे जन जाती जो लीडर से उनसे हमारी मुलाकात हुई थी तो कहीं रहीं जो ट्राइबल लीडर से प्रोग्राम है उसने बहुत कुछ मेरे जो विचार है उसमें बदलाव लाया है क्योंकि इस चेतर में जब मैं काम कर रही थी राजनीती के चेतर में जब मैंने पहला कदम रखा था पंचायत से ज परिवार की तरह थे जितने भी यूत थे वहां पर उन्होंने एक भावना रखी थी कि समाज में बदलाव लाया जा सकता है हमारे साथ नर्येंजी भी जुड़े हुए हैं सतलुज भी है रबेंद्र भी है तो राजकुमार राजकुमार भी है सतलुज से मेरी बहुत पुरानी पहचान है वह बहुत एक कहना से यह तो समाज के लिए बहुत चिंतित लड़की है और बहुत अच्छा काम कर लें और यह तो बहुत धाकड है वह तो मुझे ऐसे जो बहुत सारे लोगों से मुलाबात हुए तो जिससे मुझे होसला मिला ही अगर सीरीटी सी बात है। हम एक जगह पर नहीं हैं। निशुत्रुप से यदि हम एक जगह पर होते एक साथ काम कर रहे होते तो बहुत परिवर्तन लाया जा सकता था लेकिन हम लोग बहुत दूर हैं एक दूसरे से अपने अपने छेतर में सब काम करने की कोशिस कर रहे हैं तो एक जो संगठन का जो ताकत अचानक से जो देखने को मिलता है तो उस ताकत को दिखाने के लिए हमारे जितने भी लोग है वो काम करने की इच्छ जरूर है लेकिन फितर बितर हैं, कोई अपनी जगह पर अकेले काम कर रहा है, कहीं दो लोग मिलकर काम कर रहा है तो मुझे उनको देखकर होसला मिला कि जो परिवर्तन है वो लाया जा सकता है और यदि इन्होंने हार नहीं मानी ये भी प्रयास कर रहे हैं तो मुझे भी आगे और प्रयास करना चाहिए, और मुझे लगता है जो मैं अभी आप लोगों से एक चीज और साधा करूंगी यह जैसे उक्चुनाओं जो होने वाला है हमारा गौरेला पेंडरा मर्वाही जो जिला भी हम लोग का बना है यहां पे मर्वाही विधानसवा छेत्र में जो उक्चुनाओं होने वाला है तो यह मेरे लिए दुबारा मौका है मुझे नहीं पता पर राम क्या होत पर हम लोग जो विचार से एक चांदा में हमारी पहुँच होनी चाहिए तरह को लोग रह रहे हैं जो रिमोट एरिया जो लोग रह रह हैं उनको अच्छे से पता清楚 में आप रसासर पं पीचिक कुझे जाता है या किसी भी तरह की कारवाही नहीं होती है तो सिधी सी बात है कि राजनीती जो है एक विकास की कुंजी है और इसलिए मुझे लगता है कि गिवाओं को भी उतनी भागी-दारी दिखानी चाहिए यदि वह किसी साथ की सेवा में हैं तो उन्हें भी थोड़ा अपना स समाज की पृति देना होगा क्योंकि वह सिख्षित वर्ग के लोग हैं और प्रसाथन से उनका सीधा संपर्क है तो वह बहुत अच्छे से समाज का मागदसन कर सकते हैं कि कि तरह की चीजें हैं जिनमें बदलाव केलिए हम प्रयास कर सकते हैं क्योंकि एक आम जिंद्गी ज जीता है, रोजी करके जीता है, मजदूरी करके जीता है, या फिर किसी तरह के खेती किसानी का काम करके जीता है, तो वो समय नहीं निकाल पाता उतना, क्योंकि वो वेक्टी साक्षर है, या तो वो सिक्षित नहीं है, तो उनको जानकारी चीजों की होती नहीं है, कि मैं अपन प्रवेश के लिए नहीं देंगे अपने परिवेश के लिए नहीं देंगे तो निश्चित रूप से यह जो आज वास्तविक परिस्थिती है वैसी ही रहेगी और बहुत सारे युवा हैं अब यह जो प्लेटफॉर्म है सोसल मीडिया के ऐसे बहुत से युवा हैं जो हर चेत्र में काम कर रहे हैं जो समाज की बहतरी के लिए काम कर रहे हैं कोई भासा के लिए काम कर रहे हैं कोई रिती रिवास संस्प्रिती को संरफ्षित करने के लिए जो काम कर रहा है तो ऐसे बहुत सारे युवा हैं जो समझ चीजों को समझ रहे हैं तो मुझे लगता है निश्यत रूप से यह जो बदलाव है वो लेकर हम लोग आएंगे और मैं चाहूंगी कि मात्र सक्तियों को आप लोग बहुत ज्यादा से ज्यादा बढ़ाएं यहां पर उनको होसला दे क्योंकि कही न कही मुझे लगता है कभी क जरूर है की वो आंको संगठं के साथ जूड़ रहे हैं और युज्य चैत MIN counseling करना चाहूं ऑATHANbut मैं अपन ञाभन में चाहते हैं और मैंने काम करना शुरू किया था तब मुझे लगता था कि इहां पर जिवा मात्र सक्क्रिएं कि जो संख्या है वो कम है तो वो चीजें कभी मुश्किल हो जाती है कि यदि हम अकेले हैं तो किस तरहीके से काम को करें पंचायत के दौरान भी जब मैं ग्राम पंचायत में सरपंच के पद पर थी तब भी ऐसी बहुत सारी चीजे होती थी सासन की तरफ से दबाव होता था तरफ गौकि आग यहीं ही यहीं है यहीं लोगों में भ्रांतिया प्रफाणित जाती हैं कि यदी आप इस अप्रसासन की सांथ नहीं चलेंगे इन चे उनके हिसाब से काम नहीं करेंगे कारवाही ओगी और 14 पता नेकि डरते हैं क्योंकि यदि आप वह समाज के लिए काम कर रहे हैं समाज सिवा के счhtu Всёरी नहीं lado कि कोई भी जब आपके साथ संगठन आपका खड़ा हो तो कोई भी आपको पद से हटा दी तो कहीं न कहीं यही कारण है कि जो हमारे जो अनुसूचित स्ग्षित्र में ज्यादा तर जो सर्पंच हैं तो वहां पर एक दबाव बनता है कि यहां काम नहीं करेंगे तो हमारे खिलाब करवा ही और बहुत सारी चीजें जो विक्षी सिक्षित नहीं है तो सीधी सी बात है उनके लिए ये बहुत कठिन विसा हो जाता है कि पंचायती जो राज अधिनियम है उसके अनुसार किस तरही के से काम करें तो वहां पर सासन भी हावी होता है यदि आप कहां कोई मंत्री जी आ गए यह अक्तर होता है देखने को मिलता है यह जो प्रत्रकार बंधु जो होते हैं इस्थानी जो होते हैं वह अपनी खुछी से चाप देते हैं बदाई दे देते हैं 15 अगर्ष चब्द जन्वरी की जबकि पंचायत में ऐसी व्यवस्थाएं नहीं होती है कि आप किसी तरह के लिए आप अपने पंचायत की रासी का उप्योग करें लेकिन ऐसा जो है ऐसी विवस्थाएं हैं मुझे लगता है च्टिसगड़ के हर पंचायत में व्यवस्थाएं होंगी पर जहां पर विक्ति जागरूप है जहां पर जन्वरी जागरूप हैं जहां पर लोग समझते ह तो वह इन चीदों का खुल कर विरोध करते हैं कि इस पंचायत की रासी है उसका उप्योग किया जा सके और यह होता है कि अगर कोई मंतरी आ रहे हैं कोई नेता आ रहे हैं तो निश्चित रूप से यदि गाउं के जो लोग हैं उनकी जो समस्या हैं यदि वह लेकर अपनी हैं तो आपको यह काम करना पड़ेगा तो कहीं न कहीं एक मात्र सक्तियों में या फिर वह पित्र सक्तियों एक डर बैठा रहता है कि अगर मैंने यह ऐसा नहीं किया तो मुझे पद से हटा दिया जाएगा तो यह सारी चीजे जानने की जरूरत है समझने की जरूरत है क्योंकि कहीं न कहीं कारण यह है कि हम लोग आज तक लड़ते आ रहे हैं कि नहीं हमारे छेतर का विकास होना चाहिए हमारे छेतर में रोजगार होना चाहिए हमारे छेतर में सिक्षा होनी चाहिए लेकिन आज तो इसी तरह की बातें भी मैं उनलोगों से करती हूं क्योंकि मुझे लगता है कि मेरे पास देने के लिए जैसे और जो प्रत्यासी होते हैं उनके पास बेने के लिए होता है बर्तन, कपड़ा, साड़ी, पैसे, सराब। मुझे नहीं लगता है कि आप इस शेद्र का विकास करना चाहते हैं मुझे लगता है कि जब आप विक्ति का मत ख३ banner चाहते हैं समाज सुधार के लिए फिर आप किशसा की काम कर रहें लोगों को शिखे रहे हैं कि अप हमारे समान के वदिले फनी भी समग yan है वह बहुत Raz argument कि मेरे पास लोगों को देने के लिए लोगों से साधा करने के लिए मेरे विचार हैं yeah क्योंकि बहुतने के लिए मेरे पास बिल्गुल भी यह अ's कुई समान नहीं के विग्या-इव निरंदर पर निश्क कमकर चला सकता है या आपके पास बाटने के लिए मेरे विचार हैं और हो सकता है इन विचारों से एक अच्छा बदलाव लाया जा सकता है और यह बदलाव तभी संभा होगा जब आप सब संगठित होंगे जब आप सब मेरे साथ खड़े होंगे लेकिन जो सबसे बड़ा जो दुख है मुझे यह लगता है कि इतने सारे संगठन बने हुए हैं जब आप वाटसप मुझे लगते हैं यह चीजें बहुत ज्यादा एक स्पीच की तरह हो रही है तो थोड़ी कुछ नॉर्मल बातें भी करनी से तो जब आप अपना वाटसप ग्रूप देखेंगे ना तो वहां पर हर एक नया संगठन वहां पर बना होता है कि एक संगठन का व्यक्ति है काम वहीं करना चाहते हैं लेकिन वह अपना अलग संगठन बना के करेगा फिर इस तरह से मेरे मेरे पास करीब देड़ मस्ते हो जाती है कि मैं किन संगठन के विक्तियों की कैसी विचारों को वहां पर पढ़ूं कि मुझे लगता है कि सबको एक ही जगह पर आकर काम करना चाहिए यदि आप चाहते हैं कि जो सोसित वर्क के लोग हैं उनके लिए आप लड़ाई लड़ रहे हैं तो आप उस करने वालों की संख्या कम है तो यह गुड़ भी थोड़ा मुझे लगता है लाना पड़ेगा क्योंकि कहीं न कहीं कारण यह है कि हम लोग अपने जब विचारों को रखते हैं तो लगता है कि नहीं ऐसे विचार अच्छे हैं सुनने में अच्छे हैं लेकिन आप जब उनक मैं आपके कमेंट्स पढ़ लेती हूं आप सब मुझे से बहुत देर से कनेक्टेड हैं और मुझे लगता है आप की जो भी विचार है मुझे आप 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 जो कह रहे हैं वो मुझे पढ़ना चाहिए क्योंकि सुनत मैं सकती नहीं यह यह फोन मैंने इस लिए ही उसक आप तक ना पहुंचे सही धंग से अच्छा भोज प्रोजी बहुत बहुत धन्यवाद आपका नरेन मैं आपसे बहुत ज्यादा प्रभावित हूं और आप आपकी आपकी जो सराहना है मतलब जो आप हमीशा सराहना करते रहते हैं मेरे कार्यों के लेकर तो मुझे लगता है कि नहीं आप जितनी सराहना करते हैं उसकी हगदार हूं नहीं और गुनवाना दर्सन से भी मेरा एक निवेदन है और निवेदन नहीं कहना चाहिए मैं उनको बहुत धन्यवाद करना चाहूंगी जिन्होंने मुझे यहां पर आमंत्रिस किया और मेरे विचारों को आप लोगों तक पहुचाने का प्रयास किया अरे और मुझे तो पता ही चला कि समय मतलब एक घंटे का समय हो गया है और अभी भी आप इतने सारे लोग मेरे साथ बने हुए हैं और मुझे वाकई में मुझे पता नहीं चला कि मैं आप लोगों की बीच किन सीजों को मैं सद्सक्राइब करने के लिए अगुलाई को cheating but when you have with your गाइसे हैं श्टाइब को यहां है और उहनते हीös मध्ला emerging सब्सक्राएं के लिए मिलेगा हुआ है चीक अग्ई ऑफ नहीं ने नहीं अनुराइक कünde जाकन पर करो हो गया है local जो मिलेगा करते हैं तो आप यकीन नहीं करेंगे लेकिन मुझे उनसे व्यक्तिगत रूप से बहुत जादा मैं उनसे प्रभावित होती हूं उनका बहुत प्रभाव वड़ता है मुझे जितने लोग मुझे मेसंजर पर अपना संदेश देते हैं तो कभी-कभी मैं उनसंदेश का जवाब नहीं दे पाती हूं पर मैं आप सब लोगों को आपके सब के पोस्ट या फिर आप जो भी कमेंस करते हैं तो मैं जरूर है उनको मैं देखती हूं मैं उनको पढ़ती हूं और मुझे बहुत ज्यादा उर्जय मिलती आप सब से तो आज के इस लाइव के लिए उसाखिरण मैम का भी बहुत-बहुत धन्यवाद जिन्होंने मुझे परसनली कॉल किया था कि मैं कुछ चीजों को आपके सामने साधा करूं और वड़े जी का भी बहुत-बहुत धन्यवाद और कमल भाई का भी बहुत-बहुत धन्यवाद जिनसे मेरी बात हो रही थी इस लाइव के लिए और आज तो हमारी विरांगना रानी दुर्गावती जी की जैनती है तो उनको भी साधर सेवा नमन क्योंकि रानी दुर्गावती जी एक ऐसी विरांगना है जिनके बारे में पढ़कर बहुत ज्यादा उर्जा मिलती है मुझे और मैं हमेशा कोशिस करती हूं कि मैं मंडला के उन जगहों पर जा पाऊं जहां पर गुनवाना का गौरसाली इतिहास रहा है जो आज भी जीवीत है वहां के गड़ जो हैं वहां के किले जो हैं आज भी इसी तरह से मजबूत हैं तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का मुझे जुड़ने के लिए और यदि आपका कोई प्रस्न हो या फिर पूछना चाहते हैं तो आप मुझे सकते हैं क्योंकि आप सबने जो उपना समय दिया है मुझे लगता है कि यदि आप कुछ करना चाहें मुझे तो मैं भी आपको समय दे पाऊं थैंक्यू जगू भाई जगू भाई तो खेर अभी उप्चुनाव में मेरे साथ ही हैं यहाँ पर साथ देने के लिए वह हैं यहाँ पर जैसिवा मोहन जी थैंक्यू नरें, थैंक्यू सो मच्पो जोनिग अगर किसी का कुछ सवाल हो तो आप बेज़ी जग पूछ सकते हैं मुझे मुझे कुछ गलतिया हुई हो तो बिल्कुल उसको तो यह पिर आप लोगों कोई प्रसंद ना हो तो मैं चाहूंगी कि मैं आप सबसे इजाज़त ले लूँ क्योंकि गुनवाना दर्शन की जिस पेज से मैं आप लोगों के बीच हूँ तो उनको भी लगेगा कि आज मैं लाइव आई तो हूँ आप लोगों के बीच पर जाने का नाम नहीं ले लिए सेवा जोहार कुमल भाया जै सेवा योगन्द भाई चतलुज चतलुज जी चतलुज आप मेरी बहुत अच्छी दोस्त हैं और आपसे मुझे बहुत ज्यादा उर्जा मिलती है तो हमारा और आपका कनेक्शन जो है वो तो हमेशा के लिए बना हुआ है तो ठीक है आप सब मुझसे किसी भी तरीके का प्रसंद नहीं कर रहे हैं तो बिल्कुल मैं आप जाने की जाज़त लेना चाहूंगी और बहुत-बहुत-बहुत ज्यादा धन्यवाद आप सभी को जिन्होंने अपना कीमती समय जो है इस लाइव के लिए निकाला और अभी निरंतर डेड़ सो से जादा लोग मेरे साथ बने हुए हैं तो यह मेरे लिए बहुत ही खुशी की बात है कि आप सब एक बहतर समाज की कल्पना करते हैं अगर बहतर समाज बनाने के लिए प्रयास कर रहे हैं तो निश्यत रूप से हम सब एक दिन सफल होंगे और ऐसा सब एक दूसरे के साथ समान के साथ यहां पर रहे हमारी जमूल निवाज रिती रिवाज है हमारी भासा है उसको हम लोग संड़क्षित कर सके और फिर कभी मौका मिला तो निश्यत रूप से मैं आप लोगों के बीच जो है आऊंगी फिर कभी तब तक के लिए आप सभी को जय सेवा जय जोहार जय फड़ापिन और गुनवाना दर्शन के पेज को और वहां जितने भी सदस है उनको पुनाह मेरा बहुत-बहुत धन्यवाद उसक्रण मैम को भी बहुत धन्यवाद जिन्होंने मुझे यहां पर आमंत्रित किया